प्रभातखबर.com विश्वास्वही रवतार नहीं कनिका कपूर संक्रमन की वजह से लखनव के एक अस्पताल में भरती है वहीं अमेरिका की मशहूर सिंगर कैली शोर अभी-अभी कोरोना स्वाइरस के संक्रमन से उबरी है लेकिन इस वीडियो स्टोरी में हम बात करेंगे उन सितारों की जिन्हें कोरोना लील गया सबसे पहले बात एलन मेरिल की अमेरिकी गीतकार और संगीतकार थे गिटार पर इनकी बेजोड पकड़ थी इन्होंने आइकॉनिक गाना I love rock and roll लिखा था और परभार में किया था 30 मार्च की सुभा इनका निधन हो गया 79 साल के थे और कोरोना वाइरस से पीडित थे इनके मारेजानी की खबर इनकी बेटी ने ट्वीट करके दिया था कैन्स शिमोरा दिगज कॉमेडियन कैन्स शिमोरा की जिन्दगी भी कोरोना वाइरस लील गया 70 साल के कैन्स शिमोरा दिगज कॉमेडियन थे कैन जापानी नागरिक थे, 70 के दशक में बतोर हास्ते कलाकर अपना करियर शुरू करने वाले सिमुरा को उनकी मूच डांस के लिए जापान में खुब पसंद किया जाता था बीते 29 मार्च को इनका निधन हो गया जो डिफी, अमेरिकी लोग गायक जो डिफी की मौत भी कोरोना वाइरस की वज़ा से हो गई 61 साल के डिफी ग्रैमी आवार्ड से सम्मानित थे, डिफी ने 90 के दशक में कई सुपर हिट गाने गाये थे, उनका आखरी सोलो एल्बम साल 2010 में आया था डिफी की मौत 39 मार्च को ही, इनकी मौत की खबर इनके पब्लिसिस्ट स्कॉट एडकिन्स ने फेस्बुक के माध्यम से दी मार्क बलम, हॉलिबूड सुपरिस्टार मार्क बलम की जान भी कोरोना वाइरस ने ले ली, उनकी उम्र 79 साल थी उनका इलाज New York के एक अस्पताल में चल रहा था, यहीं उन्होंने अपनी आखरी सांस ली मार्क की पतनी जैरेट जैरिस ने इमेल के जरिये उनके निधन की सूचना दी मार्क का सिनेमा और थीयटर में समान रूप से अहम योगदान रहा हाल ही में यू नाम की वेब सीरीज में उन्होंने कमाल का काम किया था आजम खान, पाकिस्तान के मशूर स्कॉस खलाडी रहे आजम खान का भी कोरोना वाइरस की चपेट में आने से निधन हो गया उन्होंने लंदन में अपनी आखरी सांस ली आजम के निधन की खबर उनके परिवार ने दी, वो 95 साल के थे आजम खान ने साल 1969 और 1961 में ब्रिटिश आपेन खिताब जीता था कई और सितारे भी कोरोना वाइरस की चपेट में हैं हमारी दुआ है कि वो इससे सकुसल वापस लोट आएंगे चलिए आप भी अपना ख्याल रखिए, घर में रहिए और सुरक्षित रहिए अब डेट्स हम आप तक पहुँचाते रहेंगे